डियर स्टूडेंट आप सभी काईपी स्टडी कॉमर्श अंड इंग्लिज गुरुजी चैनल में स्वागत है आज हम जानने वाले हैं अर्थ व्यूस्था की केंद्रिय समस्याएं यह चेप्टर नंबर फर्स्ट से है पहले ही काई का है और यह व्यूस्थियम समस्थिय अर् अर्यर प्रस्टन हैं इसलिए इस टॉपिक को हम अलग से विडियो के माध्यम से आपको समझाने का प्रियास कर रहे हैं तो यहाँ पर चीजे याद भी करनी है और साथ में समझनी भी है तो आप व्यूदियो के माध्यम से अच्छे से समझिये इस चीजों को यहाद करिए तो आपको परिक्षा में इन प्रस्णों के अंसर लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, तो सबसे पहले हम चलते हैं, आर्थ-वियस्था के केंद्रिय समस्या किसे काते हैं, तो केंद्रिय समस्या जो है, चुनाओ के समस्या को केंद्रिय समस्या काते हैं, अब चुन हो जैसे हमारे पास धन है तो धन तो हमारे पास सीमित है लेकिन हमारी जो आशकता है वो अनन्त है हम उस धन को जो हमारे पास है उसका उपयोग उन चीजों में करेंगे जिसे हमको अधिक्तम संतुष्टी प्राप्त हो सके ऐसी जो है अर्थ व्यवस्ता में भी जो संसाधन ज समस्ते हैं तो अर्थ ब्यवस्था के साधन जो है संसाधन दूरलब है और उनके वैकल्पिक प्रयोग होते हैं जिसके करण चुनाओं की समस्या का सामना करना पड़ता है इस प्रकार समस्त अर्थ ब्यवस्थाओं द्वारा चुनाओं का दवाओ किसका दबाओ चुनाओ मतलब चैन की समस्या चुनाओ का दबाओ या चुनाओ की समस्या ठीक है हमारे पास साधन क्या सीमित है लेकिन उसका वैकलपिक प्रयोग बहुं सारे जगव में हो सकता है तो उनमें से किसमें हम आधिक मात्र या किसमें उपयोग करें जैसे उसकी उपयोगिता सबसे सरवाधिक मिले दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि सीमित साधनों के वैकल्पिक उपयोगों में चैन की समस्या को अर्थ विवस्था की केंद्रिय समस्या माना जाता है हमारे पास जो साधन है वो सीमित है और उसका विविन्न उपयोग है अब उन उप्योगों में से हम ऐसे चीजों में उनको उप्योग करेंगे जिससे हमको जो अधिक्तम संतुष्टी प्राप्ता हो सके ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं तो ये साधनों के आबंटन की बुन्यादी समस्या के तीन पालू हैं जिनें आर्थविवस्था की तीन के केंद्री समस्या है कौन कौन सा तीन केंद्री समस्या है पहला है क्या उत्पादन किया जाए क्या उत्पादन किया जाए दूसरा कैसे उत्पादन किया जाए और तीसरा जो पॉइंट है वो किसके लिए उत्पादन किया जाए क्या उत्पादन किया जाए कैसे उत्पादन किया जाए और किसके लिए उत्पादन किया जाए ये तीन टॉपिक के ऊपर आज हम डिसकास करने वाले हैं और परिछा में जब आता है कि अर्थ व्योस्ता केंद्रिय समस्याओं के वर्डन किजिए तो आपको क्या तो पहला क्या उत्पादन किया जाए दूसरा कैसे उत्पादन किया जाए और तीसरा किसके लिए उत्पादन किया जाए इन तीनों टॉपिक को पराजे के करके बारी-बारी से डिस्कस करेंगे और आप भी परिच्छा में जबाएगा तो इसी प्रकार से लिखना है पर देखिए तो क्या उत्पादन किया जाए तो प्रत्यक अर्थव्यवस्था को यह चुनाओ करना पड़ता है कि वह अपने सीमित संसाधनों के किन-किन वस्तूओं का कितनी मात्रा में उत्पादन करें प्रत्यक अर्थव्यवस्था को चुनाओ करना पड़ता है कि वह अपने सीमित साधनों से किन-किन वस्तूओं का कितनी मात्रा में उत्पादन करें क्लियर है चुनकि एक वस्तूओं का अधिक उत्पादन समानिता दूसरी वस्तूओं के उत्पादन को कम कर देता है अगर माले जाए हम एक वस्तूओं का उत्पादन अधिक करेंगे तो दूसरी वस्तूओं का उत्पादन कम हो जाएगा करने के तार्थ पर या है कि प्रत्यक अर्थवर्स्था में यह चुनाओ करना पड़ता है हमको कि अपने सीमिद संसादन जैसे हमारे पास भूपी है भूपी भूमी श्रम पूंजी साहस संगठन तो भूमी श्रम पूंजी माल ये जाए भूमी है अब उस जमीन में हमको कोई वस्तू पैदा करनी है और हमको गेहूं और चावल दोनों की आओ सकता है तो हम कीज वस्तू का कितना उत्पादन करें ये हो गई चवयन की समस्या ठीक है कित हम गेहूं को उत्पादन ज्यादा करेंगे हमारे पास अगर पांच एकड़ खेत है उसमें हम चार एकड़ खेत में गेहूं लगाएंगे और एक एकड़ खेत में धान लगाएंगे तो समानियसी बात है कि गेहूं को उत्पादन ज्यादा होगा और धान का उत्पादन कम ह जाएगा उसी प्रकार जैस्ट इसको उल्टा करेंगे छार एकड़ में धान लखाएंगे एक holding तो उसमें भी ुए-छान की मात्रा बढ़ जाएगी कि मात्रा कम हो जाएगी तो हमको जो है किस प्रकार से ऊत्पादन करना है क्या ऊत्पादन किया जाए इसका निणा लेना है चुनाव करना है यही समस्य पहला है कि क्या उतपाधन किया जाए तो प्रत्यकर्थ चलिए आगे बढ़ते हैं, तो क्या उत्पादन किया जाए, इसके दो पहलू हैं, क्या उत्पादन किया जाए के दो पहलू है, पहला है कि किन किन संभावित वस्तों का उत्पादन किया जाए, क्या उत्पादन किया जाए समस्या के दो पहलू, पहला है कि किन किन संभावित वस्तों को उत्पादन किया जाए और दूसरा है कि कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए क्लियर हो गया क्या बुर रहा है कि कीन कीन वस्तों को उत्पादन किया जाए और कितनी है कि याद रखना है कि किशन किन्स उत्पादन किया जाए कितनी मात्रा में उत्पादन कि जाए किन किन वस्तु का उत्पादन के जाए और कितनी मात्र में उत्पादन के जाए एक अर्थ अब वस्ता को भूगत वस्तु जैसे चावल के हूं कपड़े आधी और पूंजीगत वस्तु मसीन उपकरण आधी के बीच उत्पादन के लिए चुनाओ करना है हमको अब इस में दो गोई पैंट को याद करना पड़ेगा ये तो भोक्तावस्तु और दूसरा लिखा पुंजीगत वस्तु इन दोनों के बीच हमको करना कि किनी मात्र में कीन किन वस्तू को उत्पादन क्या जाये लिखा है तो कीन किस अब होत अदूसरा उभोक्ता वस्तू, ख्लियर है? किन किन वस्तू में पुन्जीगत वस्तू और भोक्ता वस्तू, जैसे पुन्जीगत वस्तू में क्या क्या जब़ है? और उभोकता वस्तु में आएगा चावल के हूं कपड़े आदी इन दोनों वस्तुओं के संभावित वस्तुओं का उत्पादन किया जाए इसका चेहन करेंगे इसका चुनाव करेंगे दूसरा लिखा है दूसरा जो पॉइंट है वह है कि कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए तो वस्तूयों का चुनाव करने के परचाばम हमने पुझिगत वस्तू में अगर मसीन उत्पादन करना है और म्फोक्ताigent में चावल उत्पादन करना है तो हम पहले चार्ण कर लिए कि चावल के हुँ कपड़े में कुछ उत्पादन करने तो अगर चावल का करना है इसमें मसीन में मसीन का करना है तो दोनों का वस्तुओं में फिर हम यह डिसाइड करेंगे कि मसीन कितना पैदा करना है मतलब कितना उत्पादन करना है और चावल का कितना उत्पादन करना है ठीक है यह दोनों डिसाइड करना है त वस्तुमों का कितनी मात्रम उत्पादन किया जाए ये दोनों पहलों को आप समझना है इस समस्या का मुल्व सिधान अधिक्तम कुल संतोष्टी प्राप्त करना है अब ये समझ भाएंगे कि इन दोनों का काम क्या है तो हम ऐसे चीजों को उत्पादन करेंगे जिससे हमको याद रखना है कि क्या उत्पादन किया जाए क्या याद रखेंगे क्या उत्पादन किया जाए कितने पहलू है दो पहलू पहला किन संभावित वस्तुमों को उत्पादन किया जाए अब संभावित वस्तुमें दो वस्तु एक तो पूंजीगत वस्तु और एक भोगता व को भी चैन कर लिए हैं वस्तुओं का चैन करने के बश्चात उनकी मात्रा का भी नीड़ा लेना होता है कि कि वस्तुओं का कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए और इस समस्या का मुल्ख सिध्धान अधिक्तम कुल संतुष्टी प्राप्त करना या करवाना है क्लियर हो ग इसके बारे में पढ़ेंगे चलेंगे तो दूसरा में है कि कैसे उत्पादन किया जाए यहां पर इसके बारे में पढ़ेंगे चर्या अगे बढ़ते हैं कैसे उत्पादन किया जाए यह हो गया कैसे उत्पादन किया जाए अब यहां पर देखे लिखा है यहां पर यह लेखा है कि यह समस्या यह समस्या उत्पादन की जाने वाली वस्तुवों के उत्पादन में प्रयुक्त तकनीक के चेयन की समस्या है कैसे उत्पादन के आ जाए तो तकनीक की समस्या किसकी समस्या हो गई तकनीक के चैन की समस्या तकनीक मतलब आप मसीन के माध्यम से कि स्रम के माध्यम से कि पुंजी के माध्यम मतलब मसीन पुंजी प्रधान तकनीक हो गया और एक स्रम प्रधान तकनीक दो तकनीके हैं कि आप अधिक मात्र में पुझी लगाकर मसीनों को अपयोग करके उत्पादन कारे कर सकते हैं, दूसरा अधिक मात्र में स्रमिकों को रख करके स्रम के सकती के द्वारा उत्पादन कारे कर सकते हैं, यह दो तकनीक है, तो यह समस्या उत्पादन की जाने वाली वस्तुआं के उत्पा पहला है स्रम प्रधान का मतलब वही होता है कि स्रम की अधिकता होती है जिसमें मनुष्य मानुवी स्रम के माध्यम से वस्तों का उत्पादन कार्यक किया जाता है मसीनों का प्रयोग मतलब पूंजी का प्रयोग कम करके मानुवी स्रम के माध्यम से उत्पादन कार्यक किया जाता है हम इस लाइन के माध्यम समझ सकते हैं इससे अधिक इसमें अधिक स्रम वह कम पूंजी मतलब मसीनों के रूप में जो प्रयोग होता है पूंजी किसमें लगे कि मसीन को खरीदने में तो मसीनों का उप्योग कम करके हम स्रम के मादम से अब अगर कारे कर रहे हैं तो उसका बोलते हैं स्रम प्रधान तक्निक जिसमें स्रम का उप्योग अधिक किया जाता है और पूंजी का प्रयोग कम किया जा अधिक पुंजी मतलब अधिक पुंजी लगा करके हम क्या करेंगे नए नए टेकनोलोजी के मसीन खरीद लेंगे उस स्वस्तु के उत्पादन से संबंदीत जो भी मसीने आएंगे उसको हम खरीद करके उस मसीनों के मादम से हम जो है उत्पादन कारे करेंगे जिसमें कम से कम स्रमिकों किया हो सकता या कम से कम मानुमिय स्रम किया हो सकता होगी ति यहां पर पुंजी प्रधान तक्निक में क्या होता है पुंजी अधिक लगता है और स्रम की मात्रा कम होती है जबकि स्रम प्रधान तक्निक में क्या होता है स्रम अधिक लगता है और पुंजी की मात्रा कम होती है इन दोनों पॉइंट को आपको याद रखना है पहले पॉइंट में हम क्या उत्पादन करें दूसरा है कैसे उत्पादन करें कैसे उत्पादन किया जाए पहला में हम पढ़ लिए कि क्या उत्पादन किया जाए दूसरा में हम पढ़ रहे हैं कि कैसे उत्पादन किया इसके पर बीभिन बातों को ध्यान में रखा जाता है जैसे भारत में स्रम बहुतायत मात्रा में पाया जाता है भारत में दिकांस लोग जो है लगब लगब बेरोजगारी की समस्या भारत में अधिक है अब यहां पर क्या हो रहा है बहुतायत मात्रा में स्रमिकों की संख्या आता यहां स्रम गहन टकनिक को विशेस महत्वा दिया जाता है लेकिन अब धीरे धीरे जो है पुझी करण के और आगे हो रहा है और ने-ने मसीनों का प्रयोक करके आधुनिकी करण के और आगे बढ़ करके उत्पादन काजय किया जा रहा है ठीक है अब हम आगे बढ़ते हैं इसके बाद देखे कैसे उत्पादन करें का धार्भू सिधानतिया है कि उत्पादन के साधनों का संयोग इस प्रकार गिया जाए ताकि नियूंतम लागत घर हो गया यह पर अधिक्तम उत्पादन या अधिक्तम उत्पादित हो सके जबकि दुरलब संसाधनों का नियूंत तो हम कैसे उत्पादन करें कि हमको उन जो उत्पादन के साथ नहीं कि ऐसा संयोग करना है या ऐसा संयोग लगाना है कि कम लागत पे अधिक से अधिक उत्पादन हो साके हो क्लियर हो गया अब हम चलते हैं तीसरी समस्या जो की है किसके लिए उत्पादन किया जाए पहला हमने पढ़ा क्या उत्पादन किया जाए दूसरा कैसे उत्पादन किया जाए और तीसरा किसके लिए उत्पादन किया जाए तब किसके लिए उत्पादन किया जाए यह तीसरा वर्ग के लोगों के चेयन से समंदित है किस से वर्ग के लोगों से यह समस्य वर्ग के लोगों के चेयन से समंदित है एक अर्थ है व्यास्था में विभिन वर्ग के लोग कम गरीब गरीब कम अमीर अमीर रहते हैं आप देखे होंगे भारत में धिकान जो जन संख्या है वो गरीब तपके की है अब फिर उसके बाद मध्याम वर्गा है और अमीर वर्गा है तो गरीब कम अमीर और अमीर ये तीन वर्ग में बाटे हैं आप हमको ये समझना है कि यह समस्या आप उत्पादन करें तो कौन सी व के लोगों के चेन से संब्दित है एक अर्थ विवस्ता में कम गरीब कम अमीर और अमीर रहते हैं जिनको क्रैसक्ति की होती है जिसकी क्रैसक्ति कि उत्पादन कारे हमको करना है किसके लिए करना है इसी को चयन करना है हमको जिनके बीच आय का वित्रण किया जाना होता है दूसरों सब्दों में यह कह सकते हैं यह समस्य उत्पादन के सादनों जैसे भूमी स्राम पूंजी साहस के बीच आय के वित्रण से संबंदित है जो वित्रण और दूसरे है क्रियात्मक वित्रण वित्रण में क्या होता है तो राश्ट्री आया का विभिंबर्वρगों के वित्रण किस प्रकार। कि दो पहलू राष्ट्री आयका विभिन वर्गों के व्यक्तियों के बीच वित्रण किस प्रकार का हो दूसरा है क्रियात्मक वित्रण तो देश के कुल राष्ट्री उत्पादन में विभिन उत्पादन के साधनों का निर्धारण करना ठीक है तो इन दो पाइंट को याद रखना है आपको इस प्रकार इस समस्या का मुल सिध्धांदिया सुनिश्चित करना है कि प्रत्यक उत्पादन के साधनों की आवस्यक्ताएं अधिक्तम संभावित सीमा तक पूरी हो जाएं तो यह है अर्थव्यवस्था की केंदरी समस्या है अब हम समचित तोर पर एक ब संभावित को याद रखना है क्या कैसे और किस के ठीक है क्या में दो प्रकार की समस्या दो प्रकार के समस्या एक तो किन संभावित वस्तों को उत्पादन किया जाए और दूसरा कैसे उत्पादन किया जाए तो यह तकनीक चैन की समस्या बता दिया पहले में क्या तक समस्य क्या बता रहा है तो पहले में जो है चुनाओं के समस्या यह देखिए पहले में साधनों के चुनाओं की समस्या दूसरा में जो है तकनीक के चुनाओं की समस्या और तीसरा में क्या बता है कि लोगोगों के चेयन की आ कि समस्या तो इसमें ब्यक्तिगत वित्रण बीद्रण दूसरा फरकार से आपको याद रखना है इन तीनो कि पॉइंट को याद रखना पड़े राके कि यहां पर आपको कितनी मात्रा में और दूसरा में और पुन्जी प्रधान तक्निक और समًवे में वित्रण। इन दोनों को आपको याद रखना है तो यह प्रशन जो है आपके जो है अच्छे से समझ में आ जाएंगे ठीक है तो इस टॉपिक में बस इतना ही आज किल बस इतना नेक्स टॉपिक में जो है इसके और आगे जो महत्पूर्ण टॉपिक के उसके उपर डिसकस करेंगे तो आ मैं आपके लिए वीडियो नगतर बना करके लाने का प्रयास करता हूं वीडियो को देखने के लाब सभी का बहुत बहुत धन्यवाद